हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस मोटिवेशनल प्लेटफॉर्म के पार्ट नंबर सेवन में। आशा करता हूं कि ये भी पार्ट अदर पार्ट्स की तरह बहुत ही लाभदायक होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मोटिवेशनल डिस्कशन को। पॉइंट नंबर 21 पर देख सकते हैं, लिखा हुआ है कि लाखों लोग दुनिया में आए और चले गए, लेकिन याद वे लोग होते हैं जो दुनिया में कुछ अलग करते हैं। दोस्तों अब इसको थोड़ा डीप में समझते हैं। जैसे तीन हजार साल इतिहास में करोड़ों लोग आए और चले गए, दुनिया के तीन हजार साल इतिहास में करोड़ों लोग आए और चले गए, लेकिन याद उन लोगों को किया जाता है जो लोगों से कुछ हट के किए, कुछ अलग किए। जैसे अगर आप एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं न्यूटन को, दुनिया में बहुत लोग आए और चले गए, लेकिन न्यूटन को ही याद किया जाता है क्योंकि न्यूटन दोनों लोगों से अलग किए। मतलब संपत्ति के पीछे मत भागिए, आप अरबपति होंगे ठीक है, लेकिन बस तभी तक याद किए जाएंगे जब तक आप जिंदा रहेंगे, लेकिन मृत्यु होने के बाद उनकी याद की जाती है जो दुनिया में अलग करते हैं, लाइफ में कुछ बड़ा करते हैं। यार सोचिए कि ईश्वर ने हमें बनाया है तो किस लिए बनाया है? क्या हम ही आम लोगों की तरह हम भी हैं? हमारी भी पढ़ाई लिखाई होगी, नौकरी पाएंगे, शादी होंगी, बच्चे होंगे, फिर बुढ़े होकर के मर जाएंगे, यही हमारी लाइफ है? नहीं, हमें एपीजे अब्दुल कलाम की तरह अपने पदचिन्ह को छोड़ के जाना है ताकि हमारी आने वाली पीढ़ियां, नेक्स्ट जनरेशन हमें याद करे। जब तक सूरज चंदा चमके तब तक हमारा नाम होना चाहिए। ये अगर अपने माइंड में बैठा लेते हैं तो हम निश्चय दुनिया से अलग कर लेंगे, हमारा पदचिन्ह भी बनेगा और ईश्वर जिस मकसद से आपको इस दुनिया में भेजा है वे मकसद भी पूरा कर लेंगे। नेक्स्ट पॉइंट लिखा है 22 पे कि मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और अपने अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त रहिए। जैसा कि मैं हमेशा बताता हूं कि लाइफ में कुछ बड़ा करना है, लोगों से हटके करना है या सक्सेस होना है, तो इसके लिए दो काम करना होता है। पहला चीज, आपके अंदर थोड़ा सा पागलपन होना चाहिए। दूसरा चीज कि आप हमेशा अपने आप को एंजॉय करते हुए रहिए, मतलब तनाव को, चिंता को दूर को, दुख को दूर करके एंजॉयमेंट करते हुए अगर आप अपने आप को मेहनत कर रहे हैं, हार्ड वर्किंग कर रहे हैं, तो सक्सेस। देखिए क्या है ना कि मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और अपने अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त रहिए। मतलब हमेशा अपने आप को एंजॉय करते रहिए, कभी स्ट्रेस मत लीजिए, क्योंकि स्ट्रेस लेंगे तो ये आपको ही निगेटिव पहुंचाएगा। देखिए कहा गया है ना कि चिंता और चिता में बस एक मात्रा का अंतर होता है और दोनों ही शरीर को जलाते हैं। चिता होता है बाहर से शरीर को जला देता है और चिंता शरीर को अंदर से जला देता है। इसलिए चिंता तनाव को दूर करके मस्त होकर के एंजॉय करके हार्ड वर्किंग करनी है। व्यस्त रहिए, हमेशा अपने आप को इजी रखिए, अपने अपने आप को बिजी रखिए। मतलब कभी भी कहा गया है ना कि अगर खाली दिमाग शैतान का घर होता है, अगर आप खाली बैठे रहेंगे, मक्खियां मारेंगे, तो मतलब आपके अंदर तरह तरह की निगेटिव विचार आएंगे और एक ना एक दिन आप इलीगल काम, बुरे काम कर देंगे। इसलिए अपने आप को हमेशा यूटिलाइज कीजिए, अपने आप को हमेशा बिजी करके रखिए, व्यस्त करके रखिए। और नेक्स्ट लिखा है कि अपने अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त रहिए। मतलब आप जो भी काम कर रहे हैं मैं हमेशा बताता हूँ कि सक्सेस होना मतलब गवर्नमेंट जॉब पाना नहीं होता है। आप कई तरीके से सक्सेस हो सकते हैं। मतलब लाइफ में कोई न्यू अचीवमेंट करके प्राइवेट नौकरी में भी सक्सेस हो सकते हैं, सरकारी नौकरी पाकर सब सक्सेस हो सकते हैं, डांसर बन करके, यूट्यूबर बन करके, सिंगर बन करके, कॉमेडियन बन करके, मतलब पॉलिटिशियन बन के, कुछ भी बन करके, डॉक्टर, इंजीनियर, नर्स, कुछ भी बन के आप सक्सेस हो सकते हैं। मैंने जो सक्सेस का एक डिफिनेशन दिया था लास्ट वीडियो में, वो आप पे अप्लाई होना चाहिए। तो मतलब अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त रहिए, जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें जबरदस्त रहिए। एग्जाम्पल, अगर आप दिन भर मोबाइल चला रहे हैं, अगर मैं आपको मोबाइल दे दूं कि देखिए भाई मेरे मोबाइल में क्या बिगड़ा हुआ है, अगर आप न बना पाए तो आपके मोबाइल चलाने का मतलब क्या हुआ है। अगर आप रात दिन पढ़ाई कर रहे हैं, अगर मैं एक सवाल आपसे पूछ ही दी, पूछ दिया और आप अगर नहीं बता पा रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, आप कुछ नहीं पढ़ रहे हैं। मतलब जो भी काम कर रहे हैं उसमें एक्सपर्ट होना है। अगर खेल रहे हैं तो अच्छे से खेलना है, क्रिकेट खेल रहे हैं तो अच्छे से खेलना है ताकि उसमें आप एक्सपर्ट हो जाइए। कहने का मतलब ये है कि अपने कार्य क्षेत्र में जबरदस्त रहिए, अपने कार्य क्षेत्र में, दूसरे कार्य क्षेत्र में मत अपने झांकिए, लेकिन जो अपना काम करना है उसमें आपको एक्सपर्ट होना है, जबरदस्त रहना है। तो दोस्तों ये रही आज की वीडियो, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जोश के साथ, एक नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए बी मोटिव, बी पॉजिटिव, जय हिंद।